Hello everybody, welcome back to the channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पीएसएल के पहले मुकाबले के बारे में। जैसे कि आप सबको पता है आज डबल हेडर मुकाबले होने, यानी कि आज पीएसएल के दो मुकाबले होने हैं। और हम बात करेंगे पहले मुकाबले के बारे में जो कि इस्लामाबाद यूनाइटेड और लाहौर कलंदर्स के बीच में खेला जाएगा दोपहर तीन बजे भारतीय समय अनुसार। तो हम बात करेंगे कि इन प्लेयर्स के ऊपर इन्वेस्ट कर सकते हो आप और कैसे ट्रेड करो जिससे कि आपको मैक्सिमम प्रॉफिट और रिटर्न मिल सके। जो लोग नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसे प्रॉफिटेबल कंटेंट देखने के लिए, और वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर सकते हो। बाकी अगर आप प्लस चैनल ज्वाइन करना चाहते हो या फिर Telegram चैनल ज्वाइन करना चाहते हो, Instagram पे फॉलो करना चाहते हो या फिर सिक्सर एप्लीकेशन को डाउनलोड करना चाहते हो, सभी चीज़ों का जो लिंक है ना भाई वो आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से जाकर आप चेक कर सकते हो। सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, है ना। अब आप बोलोगे कि भाई आज वीडियोस में क्या फ़ायदा वीडियोस देखने का, तो मैं सबसे पहले बता दूं कि जो लॉजिकल चीज़ें होती हैं, है ना, जो मुझे फ़ायदा देती हैं, ठीक है, जो चीज़ें, जो थॉट प्रोसेस मेरा होता है प्लेयर्स को सेलेक्ट करने का, सब बाई और सेल करने का, वो चीज़ मैं आपको बताता हूँ और लॉजिक्स बताता हूँ कि किस लॉजिक के बेसिस पे आप जो है किस प्लेयर को बाई करोगे, किस प्लेयर को सेल करोगे और कैसे आप ट्रेड करोगे। बाकी आपकी मर्जी है, वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक वायर कर देना और देखो आपकी मर्जी है, नहीं देखो आपकी मर्जी है, it's all up to you, right. तो हम बात करेंगे पहले ही मुकाबले के बारे में। दो घंटे बयालीस मिनट यानी कि अभी भी टाइम है और आप दो बजे जो शेयर्स हैं उसको आप बाई कर पाओगे, ठीक है। और दूसरा जो मैच है वो आठ बजे के करीब होगा, तो आप सात बजे उसके शेयर्स आप बाई कर पाओगे, ठीक। अब सबसे पहले हम बात करें इस्लामाबाद यूनाइटेड और लाहौर कलंदर्स, तो दोनों ही टीमें काफ़ी विस्फोटक हैं भाई और दोनों ही टीमें काफ़ी मजबूत भी दिख रही हैं, चाहे वो बात करें गेंदबाजी की, चाहे वो बात करें बल्लेबाजी की, दोनों ही टीमें काफ़ी ज़्यादा मजबूत हैं। और मैं आप सबको एक बात बता दूं कि मैंने लगभग जनवरी के महीने में ऑलमोस्ट मेरे पास अभी जो मेरा अपना पर्सनल अकाउंट है उसमें करीब फिफ्टी परसेंट का रिटर्न लिया हुआ है, है ना, खाली केवल और केवल जनवरी के महीने में। और तो आप लोग भी अगर चाहते हो ऐसे चीज़ें कॉपी पेस्ट करना, मेरी ट्रेडिंग टिप्स लेना, तो आप प्लस चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो। केवल नाइन्टी नाइन रुपीज़ का जो है मंथली सब्सक्रिप्शन है, उसके बाद से जो चीज़ मैं बाई सेल करता हूँ वो चीज़ आप देख पाओगे और वहाँ से आप भी उसको कॉपी पेस्ट कर पाओगे, ठीक है। और इंस्टेंट चैट सपोर्ट वगैरह मिलता है, तो सारी चीज़ें रहती हैं उस प्लस चैनल में भी, काफ़ी लोग जुड़े हुए हैं और सबको पता भी है, बाकी कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं है। वैसे आप फ्री में वीडियोस देखकर यहाँ से लॉजिक और ट्रेडिंग टिप्स ले सकते हो। बात करें इस्लामाबाद यूनाइटेड की तरफ से जो पहला नाम आ रहा है जिसको काफ़ी लोग बाई करके आउट ऑफ स्टॉक कर दिए हैं, वो है आसिफ अली। देखो आसिफ अली नंबर छः सात पे बैटिंग करने आते हैं भाई, ठीक है, प्राइस भले लो है, तो ऐसे प्लेयर्स के ऊपर आपको क्या करना है, हमेशा जो लो प्राइस वाले प्लेयर उनको आपको बाई कर लेना है, ठीक है, और होल्ड किए रहना है, क्योंकि किसी ना किसी दिन कभी भी टॉप ऑर्डर या मिडिल ऑर्डर अगर कोलैप्स होती है और आसिफ अली आकर आराम से पचास साठ रन बना देते हैं तेज़ गति से, तो आपको वहाँ पे जो है पाँच से दस रुपये का फ़ायदा ज़रूर हो जाएगा। और फिर आप क्या करोगे, आपके चार मैचेस कंप्लीट हो ही चुके होंगे तब तक, तो आप सेल करके वहाँ पर एग्जिट करोगे।
आसिफ अली और ऐसे जो प्लेयर जिनकी बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे होती है, उनको आप जैसे ही एक मैच में वो परफॉर्म करें वहीं आपको सेल कर देना है, आपको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड नहीं करना है। ऐसा नहीं कि एक मैच में उन्होंने पचास मारा तो आपने वेट किया कि हो सकता है अगले मैच में भी पचास मार दे, तो ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। ऐसे प्लेयर कॉन्टीन्यूअस कंसिस्टेंटली रन नहीं बनाते हैं। उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आपको समझ में आ गई। क्योंकि बात करें मर्चेंट डी लैंज की तो आप ज़रूर से ट्रेड कर सकते हो, अच्छे बॉलर हैं। मैं हमेशा बोल रहा हूँ लो प्राइस वाले प्लेयर्स के ऊपर आप ट्रेड करके छोड़ दो, है ना। एक मैच में भी चलेंगे उसी दिन आप सेल करके वहाँ से एग्जिट ले सकते हो। बात करें वही हाल लेविस ग्रेगरी की भी है। लेविस ग्रेगरी तो थोड़े सेफ भी हैं, बॉलिंग भी कराते हैं और बैटिंग भी करते हैं, तो फिर अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको यहाँ से लेविस ग्रेगरी की प्राइस लो है तो वहाँ से आप, और एक चीज़ ये चीज़ ध्यान रखना कि लेविस ग्रेगरी यहाँ पे गलती से दिए गए हैं। लेविस ग्रेगरी जो है कराची की टीम में, यहाँ हम बात कर रहे हैं इस्लामाबाद की टीम के साइड से, फिर भी आप ग्रेगरी के ऊपर भी ट्रेड कर सकते हो। फ़हीम अशरफ की बात करें तो वही हाल मैं इनका भी बता रहा हूँ कि बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे और ज़्यादा बैटिंग करते नहीं हैं, लेकिन गेंदबाजी से कभी भी आपको जो है एस्टोनिश कर सकते हैं, यानी कि विकेट्स निकाल कर दे सकते हैं। अब बात करें लियाम डाउसन ऐड किए गए हैं, लेकिन शायद ही खेलते हुए अभी नज़र आए। जैसे पॉल स्टर्लिंग टीम से बाहर जाएंगे उसके बाद ही आपको लियाम डाउसन खेलते हुए नज़र आएंगे। और बात करें आज़म खान की तो देखो एग्जैक्टली वही चीज़ हुई। आज़म खान का प्राइस काफ़ी दिनों से लो चल रहा था, जिन लोगों ने भी बाय किया होगा देखो थर्टी सेवन की प्राइस चल रही थी और एक ही मैच में इन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया और आपने सात रुपया पर शेयर के हिसाब से जो है अर्न कर लिया होगा। तो ये चीज़ आप देखते हैं। जब बात करें वही हसन अली के, तो देखो हसन अली के को लोगों ने क्यों आउट ऑफ स्टॉक कर दिया, ध्यान से समझो। इनकी ये ऑल टाइम लो पे चल रहा है, फोर्टी सिक्स की जो प्राइस है इनकी ऑल टाइम लो है और ऑल टाइम हाई इनके सत्तर के आसपास है। तो आप समझ सकते हो कि कितना ज़्यादा मार्जिन इन्होंने अभी फ़िलहाल के लिए क्रिएट किया हुआ है। लेकिन जिस हिसाब से अभी पीएसएल का सिचुएशन चल रहा है तो बैटिंग अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा है, बैटिंग का एडवांटेज ज़्यादा है। लेकिन अब आप समझ सकते हो कि हसन अली जब अगर सत्तर के प्राइस पे पहुंच सकते हैं तो भाई ये दोबारा भी सत्तर के प्राइस पे पहुंच सकते हैं, यानी कि इस प्लेयर के पास अपना पोटेंशियल है, कैपेबिलिटी है कि ये सत्तर का प्राइस अचीव कर सकता है, क्योंकि ये थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेते हैं, काफ़ी तेज़ गति से रन बना सकते हैं। हालांकि टीम को भी इनकी बैटिंग की ज़रूरत नहीं पड़ रही, लेकिन बॉलिंग भी काफ़ी अच्छी कराते हैं। तो अगर आप कंसीडर करना चाहो तो हसन अली के ऊपर भी कंसीडर कर सकते हो। अब बात करें रहमानुल्लाह गुरबाज को, तो इनको टीम ने अभी फ़िलहाल के लिए एक मौका, एक या दो मौका दिया है, फिर अभी इनको मौका नहीं दे रही है। इनके जगह पर कॉलिन मुनरो को खिलाया गया था और कॉलिन मुनरो ने ज़बरदस्त परफॉर्मेंस करी थी पहले ही मैच में, पहले मुकाबले में इन्होंने अच्छा प्रॉफिट बना के हम सबको दिया था। हमने इनको बाय किया था कॉलिन मुनरो को केवल फोर्टी फाइव रुपीज़ में, और अभी देखो दस रुपये का प्रॉफिट एक ही दिन में इन्होंने दे दिया। तो जिन लोगों ने भी बाय किया होगा, होल्ड किया होगा काफ़ी लंबे अरसे से, वो सेल कर कर एग्जिट कर चुके होंगे। और बात करें अगले कुछ प्लेयर्स की तो एलेक्स हेल्स हैं और पॉल स्टर्लिंग ऑलरेडी प्राइस काफ़ी हाई है, तो फिर ट्रेड करने का तो मुझे कोई मतलब नहीं दिखता है। और बात करें सदाब खान की तो ये सेवेंटी सेवन भाई ऑलमोस्ट काफ़ी हाई प्राइस है, तो there is no need to trade on Shadab Khan also, right.
अब हम बात करें लाहौर कलंदर्स, उससे पहले मैं बताऊँ तो उम्मीद करता हूँ कि आप सबको ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लग रही होगी। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना मेरे भाई, मोटिवेशन मिलती है मुझे फ्री ऑफ कॉस्ट और आप सबको फ्री में कंटेंट मिलता रहता है, है ना। अब बात करें लाहौर की साइड से तो लाहौर भी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रही है, ओपनर्स काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस दे रहे हैं। अब हम बात करें अगर देखो हैरी ब्रूक को तो बिल्कुल अभी तक मौका नहीं मिला और शायद ही मौका मिले जब तक टीम ख़राब स्थिति में नहीं जाएगी, किसी भी तरह का कोई चेंजिंग नहीं देखने को मिलेगा, या फिर टीम बहुत अच्छे कंडीशन में चली जाएगी तभी किसी का आ, किसी अलग प्लेयर को खेलने का मौका मिलेगा, या फिर कोई टीम कोई प्लेयर रिप्लेस होता है टीम से तो ही किसी नए प्लेयर को खेलने का मौका मिलेगा। तो ये चीज़ें आप सब जानते भी होंगे as a regular cricket viewer, तो आप सबको पता होगा। उसी प्रकार से Ben Dunk as a wicket keeper continuous खेलते हुए नजर आते हैं, तो बेन डंक के ऊपर आप जरूर से ट्रेड कर सकते हो। किसी भी दिन टॉप ऑर्डर कोलैप्स होती है तो बेन डंक काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस आपको देकर प्रॉफिट जरूर अर्न करा सकते हैं। आ, बात करें अगले प्लेयर की तो देखो सोहेल अख्तर खेल नहीं रहे, जो डेनली है नहीं, फिलिप साल्ट फिलहाल के लिए लाहौर की टीम में तो है, लेकिन अगर चांसेस मिलेंगे तो ही हम ट्रेड करेंगे। देखो लोगों ने इनको आउट ऑफ स्टॉक कर दिया क्योंकि लोग अभी भी काफ़ी तेज़ हैं, जिनके पास पैसा बहुत ज़्यादा है वो लो प्राइस पे फिलिप साल्ट को बाई कर ले रहे हैं, और भले फिलिप साल्ट खेले ना खेले इनके चार मैचेस तो कंप्लीट हो ही जाएंगे क्योंकि ये स्क्वाड में है। और जैसे एक दिन किसी भी मैच में खेलने आ जाते हैं गलती से भी और हाफ सेंचुरी मान के चलो लगा के चले जाते हैं, तो वहाँ पे लोग तुरंत उनको सेल करके पैसा बना लेंगे। यही स्ट्रेटेजी अभी चल रही है जिनके पास पैसा ज़्यादा है। अब बात करें वही हाल समित पटेल का, देखो समित पटेल काफ़ी अच्छे प्लेयर है, बैटिंग भी काफ़ी तेज़ तरार कर लेते हैं और साथ ही बॉलिंग भी काफ़ी ज़बरदस्त रहती है। लेकिन जो लीग्स होती हैं, लीग्स की हिसाब से होती हैं, मतलब कुछ जगहों पे इनकी परफॉर्मेंस अच्छी रहती है, कुछ लीग्स में ख़राब रहती है, तो ये सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है, है ना। अब हम बात करें मैथ्यू पॉट्स वगैरह छोड़ते जाओ, दिलबर हुसैन छोड़ दो, हारिस रऊफ ऑलरेडी 51 है, डेविड वीज 53 पे हैं, हाँ मोहम्मद हफीज़ 56 पे, हालांकि मोहम्मद हफीज़ का ऑल टाइम हाई 80 के आसपास है, तो आप समझ सकते हो कि अभी करीब 25 रुपीज़ का इन्होंने मार्जिन तो दिया हुआ है, है ना। लेकिन अभी जो लोग के पास कैपिटल ज़्यादा है ना भाई, वो इतना जो है हाई प्राइस वाले प्लेयर को ना बाई करे तो बेहतर है, क्योंकि आप पैसा ज़्यादा लगाओगे और शेयर्स कम बाई करोगे। इससे बेटर कि आप लो प्राइस वाले प्लेयर के ऊपर जाओ और जिनके पास पोटेंशियल ज़्यादा है, है ना। ये सब चीज़ें आप समझने के लिए, कॉपी पेस्ट करने के लिए आप प्लस चैनल ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन करोगे। नाइन्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ की सब्सक्रिप्शन है, वहाँ से आपको काफ़ी ज़्यादा नॉलेज मिलेगा। अब बात करें शाहीन शाह अफरीदी ऑलरेडी 63 है, फ़खर ज़मान 71, माशाल्लाह भाई फ़खर ज़मान ने तो भाई 85% का जो है इन्होंने रिटर्न ऑलरेडी देकर रखा हुआ है, तो अब क्या किसी को चाहिए, मतलब इनके ज़बान में अगर बोले तो काफ़ी अच्छी प्रॉफिट है। और अगर एक मैच और चल जाते हैं तो हाँ मोर देन हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। तो राशिद खान भी सेवेंटी वन है, तो मतलब most of the players are at high prices. तो हम मैंने आपको बता दिया कि कौन से लो प्राइस वाले प्लेयर जो आप सबके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। उम्मीद करता है वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा भाई, और ऐसे ही आप सपोर्ट करते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।